हेलो दोस्तों, बात कर लेते हैं कल की मार्केट कैसी रह सकती है और तीन बजे जो Reversal आया है उसका मतलब क्या कल मार्केट में बड़ा गैप डाउन हो सकता है या फिर एक Profit booking थी, मार्केट में Reversal के चांसेस हैं। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना वीडियो को। टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर सकते हो, Instagram पे फॉलो। और गाइस एनालिसिस को ना पूरा देखना। 51,000 कब जा सकती है, गैप डाउन होगी तो कहां से Reversal के चांसेस हैं, वो लेवल डिस्कस कर रखे हैं, आपको पता ही है। डेली आपके साथ एनालिसिस शेयर करता हूं, तो शायद लेवल्स बाजार में काम करते हैं और trading में हेल्प करते होंगे आपके। लर्निंग पर्पज से वीडियो है, उसी हिसाब से देखना आप। Let's start. बात कर लेते हैं फिन nifty की, जिसकी आज एक्सपायरी थी। क्या डिस्कशन हुआ था हमारा कि तेईस हजार के ऊपर अगर बाजार टाइम स्पेंड करता है तो हमारे लिए अप साइड के लिए मोमेंटम बन सकता है और बाजार 23,200 और मे बी 300 तक रीच कर सकता है। बाजार ने अप साइड के लिए मैक्सिमम मूव जो था वो था 23,245 के आसपास का, और वहीं पे मार्केट ने टाइम स्पेंड करा और बहुत सारे लोगों को ट्रैप भी करा होगा। क्यों करा होगा? क्योंकि जो सिस्टमेटिकली ट्रेड करते हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं। बाकी डाउन साइड के लिए जिसने ट्रेड लिया होगा लास्ट मोमेंट पे तीन बजे के आसपास, ठीक है, उसकी लॉटरी लगी है भाई, बिल्कुल लगी है। बट जो सिस्टमेटिकली ट्रेड प्लान करता है उसके लिए भी मार्केट ने ट्रैप करा, कंसोलिडेट करा अप साइड में, then दो पचपन पे अप साइड में ब्रेकआउट दिया, फॉल्स ब्रेकआउट दिया, और उसके बाद में वहां से ऑलमोस्ट हंड्रेड पॉइंट फॉल हुआ है फिन nifty. हम जीरो हीरो करते नहीं है, करंट वीक की एक्सपायरी में ट्रेड प्लान करते नहीं है, और फिन nifty में अगर हमने ट्रेड किया भी है तो हमारे पास लेवल्स थे जहां से हमें प्लान करना था। अप साइड में बाजार ने 200 पॉइंट के आसपास का बढ़िया वाला मूव दिया, तो हो सकता है कि आप लोगों ने भी जो एनालिसिस को फॉलो करते हैं यहां से कुछ ना कुछ गेन किया ही होगा। आगे बढ़ने से पहले गाइस एक छोटी सी अपडेट, और लास्ट डे है आज अपडेट का। आज आठ बजे ये ऑफर क्लोज हो जाएगा। आज बर्थडे था इसलिए मैंने रख लिया आज के लिए, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अल्टीमेट फार्मूलाज कोर्स, कैसे कब क्यों कहां से कैसे ट्रेड प्लान होता है, ऑप्शन बाइंग के लिए, ऑप्शन सेलिंग के लिए, स्विंग ट्रेड के लिए और इन्वेस्टमेंट के लिए। कम्युनिटी है जहां पे स्टूडेंट के साथ में डिस्कशन होता रहता है और चार्ट शेयर करते हैं, healthy discussion with everyone. Example के लिए मैं आपको दिखाऊं, ये क्या था, फिन nifty का 23,150 के आसपास का कॉल कितने बजे, ग्यारह बज के चालीस मिनट पे इनको चार्ट दिखा होगा, ठीक है। एज पर फॉर्मूला एक्टिव हुआ तो इन्होंने शेयर किया चार्ट यहाँ सबके साथ में, और इन्होंने ही चार्ट शेयर किया था विक्रमजीत ने श्रीराम फाइनेंस का अगस्त का कॉल साइड का 43 के आसपास और 53 54 के आसपास इसका हाई लगा, जहां पे एग्जिट होना ही था, और क्लोज भी इसका शायद वहीं पे आसपास हुआ है। तो ये चार्ट शेयर करते रहते हैं सब। आगे शुरू करते हैं वीडियो को।
सो, बात कर लेते हैं अब कल की मार्केट कैसी रहेगी। फिर nifty का हो गया चैप्टर क्लोज, तो डिस्कशन का कोई फायदा नहीं है। लोअर लेवल पे 23,138 के आसपास क्लोज किया हुआ है, वीकनेस बढ़ सकती है। हो सकता है कि कल ये 22,980 के आसपास एक डिप लगाने के लिए आए, इसकी पॉसिबिलिटी बनती है, राइट। तो हो सकता है आपको कल बाजार फिर से एक बारी यहां तक का डिप दे, ये चांसेस हैं फिर nifty के। बात कर लेते हैं nifty की। nifty के लिए आपके साथ क्या डिस्कशन हुआ था कि 24,640 के ऊपर अगर टाइम स्पेंड करता है बाजार तब हम अपसाइड के लिए प्लान कर सकते हैं। हो सकता है कि हमें अपसाइड के लिए 24,740 तक के लेवल देखने को मिल सकें, उसके ऊपर की पोटेंशियल मेरे को नहीं लगती है। बाजार गैप अप ओपन होता है, दो कैंडल डाउन साइड के लिए फॉल दिखाती हैं और प्रीवियस डे का जो हाई था उसी के आसपास से लिक्विडिटी ग्रैब करके बाजार ने एक reversal दिया और अपसाइड में हाई कितना लगा, 24,735 का, 35 का। तो guys this is a power of levels. तो एनालिसिस को आप देखते हो, अगर आपकी वैल्यू ऐड करता है लाइफ में या trading जर्नी में, आपको लाइक करना चाहिए, वही आपकी फीस है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। और उसके बाद में बाजार ने एक पुल बैक लिया और डिप लगाया ऑलमोस्ट 60-70 पॉइंट का डाउन साइड के लिए और then consolidate किया 24,730 के आसपास। बाजार ने फुल ऑन ट्रैप करने की कोशिश करी है बायर्स को, बुल्स को। जब बाजार ने यहाँ पे कंसोलिडेट किया तो बहुत सारे रिटेलर ने या बहुत सारे नूब ट्रेडर ने कैरी फॉरवर्ड में मेरे को लगता है कि अप साइड के लिए कॉल साइड के ट्रेड कैरी फॉरवर्ड किए होंगे, जिसके चांसेस हाई हैं, और उनको ट्रैप करने के लिए बाजार ने एक बढ़िया वाला डिप लगाया और ऑलमोस्ट 70 पॉइंट डाउन साइड आके क्लोज कर दिया है। अब जो सेटलमेंट के बाद का क्लोज है वो है चौबीस हजार छह सौ अट्ठानवे, twenty four thousand six ninety eight, यानी कि इसी जोन के अंदर। बट बाजार ने जो 3 बजे ब्रेकआउट दिया वो Profit booking नहीं है। अगर Profit booking है भी तब भी बाजार के कल सुबह नेगेटिव ओपनिंग के चांसेस हाई हैं। उसको हम समझेंगे ऑप्शन प्रोफाइल के डाटा पे कि कैसे ट्रेड प्लान करना है जब हम उसकी बात करेंगे, प्लस एग्जैक्ट लेवल जहां से फिर से मार्केट रिवर्स हो सकती है। ट्रैप बनता है, ट्रैप करने के लिए बाजार का गैप डाउन होना भी लाजमी है, हो सकता है गैप डाउन हो। उसके बाद में ट्रेड कैसे प्लान करना है वो समझेंगे हम ऑप्शन प्रोफाइल के डाटा पे और छोटे टाइम फ्रेम पे। बाजार ने चौबीस हजार छह सौ बहत्तर के आसपास क्लोज दे रखा है। हो सकता है कि कल बाजार आपको गैप डाउन मिले, कहां पे 24,500 580 की रेंज में, 24,580 की रेंज में गैप डाउन होने के चांसेस हैं। गाइस, मेरा कोई बीटीएसटी ट्रेड नहीं है, ना ही मेरा कोई इंटरेस्ट है कि डाउन साइड के लिए मैं जबरदस्ती गिरा रहा हूं इसको। कल बाजार में अप साइड के लिए मोमेंटम था तो मैंने आपके साथ में अप साइड के लेवल शेयर किए थे। डाउन साइड के लिए क्या शेयर किया था कि अगर बाई चांस बाजार गैप डाउन ओपन होता है तो हमारे लिए 24,500 से अप साइड के ही टारगेट निकल के आएंगे, चौबीस हज़ार सात सौ अस्सी, अ, सात सौ चालीस या फिर 780। 24,480 के पीछे क्यों पड़ा हुआ हूं, शायद इसका आंसर आपको अभी 5 मिनट में मिल जाएगा। कोई बेरिश नहीं है कि डाउन साइड के लिए गिरना ही है, बट हाँ इंट्राडे बेसिस पे ये मार्केट का स्ट्रक्चर है, बिहेवियर बना हुआ है। 24,580 के आसपास ओपन होने के चांसेस हैं। गैप डाउन अगर होता है, फ्लैट ओपन होता है बाजार, अगर फ्लैट ओपन होता है बाई चांस और अप साइड का मोमेंटम शुरू करता है तो हो सकता है बाजार 24,740 और 50 के बीच में से यहां से रेजिस्टेंस ले, फिर से यहां से आपको 100-150 पॉइंट का फिर से फॉल साइड का ट्रेड मिल जाएगा। गैप डाउन अगर ओपन होता है तो आपके लिए 24,580 के नीचे अगर ट्र-, अ, ट्रेड करना शुरू करता है तो हो सकता है आपको 100 पॉइंट का और डाउनफॉल देखने को मिले। अब देख लेते हैं ऑप्शन प्रोफाइल पे कि ट्रेड प्लान कैसे हो सकता है। nifty ने क्लोज कर रखा है 698, जो मैंने आपको बता रहा हूं कि सेटलमेंट के बाद का क्लोज 698 है। वैसे बाजार ने 24,670 के आसपास क्लोज कर रखा है। जैसे मैंने आपको बता रखा है, जब आपका सेटलमेंट का price as compare to closing price से ज्यादा हो तो मार्केट के फ्लैट टू गैप डाउन होने के चांसेस 60 टू 70% बनते हैं। और ये हमें 3:35 के बाद ही लगता है पता, जब 3:35 के बाद में डाटा सेटल होता है उसके बाद में इंडिकेट करता है। तो इस हिसाब से बाजार में गैप डाउन होने के चांसेस हैं, ये फ्लैट ओपन होगा। उसके बाद में बाजार में सपोर्ट कहां पे है और लोगों के रेजिस्ट जो आपके लिए सपोर्ट होगी वो बाजार के लिए स्टॉप losses हंट जोन होगा। तो बाजार में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टॉप losses कहां पे हैं, या तो हैं 25,000 पे, बिल्कुल हैं। बाजार इस जोन में आने वाले टाइम में हो सकता है एक अटेम्प्ट करे जाने के लिए, it could be possible, very much high chances market can try to go around 25,000 in coming week, हो सकता है इसके चांसेस 50 से 60% हैं। बट अभी बाजार के लिए कल और परसों दो दिनों के trading जोन में हो सकता है बाजार 24,500 के जोन को टेस्ट करने के लिए और इन स्टॉप losses को हंट करने के लिए आए, और ये 25,000 की जर्नी के लिए भी जरूरी है कि ये यहां पे शिकार करके ही अपसाइड के लिए reversal दें। अगर बाजार 24,470, 80 या 60 के नीचे ट्रेड करना शुरू कर देता है तो मेरे को लगता है कि फिर वीकनेस बढ़ जाएगी, फिर हम अपसाइड की बात नहीं करेंगे। जब तक 24,480 से लेके 500 के जोन में एक बारी टेस्ट रीटेस्ट करके Reversal देना शुरू करता है तो हो सकता है अपसाइड में तीन चार सौ पाँच सौ पॉइंट की यानी कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक की रेंज आपको देखने को मिले। स्ट्रेट फॉरवर्ड फ्लैट ओपन होने के बाद में अगर बाजार अपसाइड के लिए ट्राई भी करता है, चौबीस हज़ार सात सौ चालीस के आसपास जाता है, वहां पे बाजार के लिए कोई स्टॉप losses नहीं है। और अभी Fii S D S का डाटा अपडेट नहीं हुआ है। कल की अगर आप देखें एफ I S की सेलिंग थी जिसका इंपैक्ट आपको बाजार के ऊपर नहीं देखने को मिला आज के trading सेशन में। डी I S कल ऑलमोस्ट न्यूट्रल थे, डेरिवेटिव्स की बात करें फ्यूचर एंड ऑप्शन में तो ये कल न्यूट्रल थे ऑलमोस्ट। अगर हम बात करें प्रो की, ये भी कल बेरिश थे, यानी कि बाजार में अभी एक पुल बैक रिक्वायर्ड है। कल बाजार में इसका इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। जितने क्लाइंट हैं वो बुलिश हो रखे हैं, हो सकता है बाजार इनको कल ट्रैप करे, पॉसिबिलिटी हाई है। अब बात कर लेते हैं हम banknifty की, जिसकी है कल एक्सपायरी। banknifty में 50,720 के आसपास क्लोज कर रखा है और अपसाइड से लास्ट मोमेंट पे ऑलमोस्ट 300 पॉइंट का फॉल दिखाया है। और जो बाजार की क्लोजिंग है वो सेटलमेंट के बाद की क्लोजिंग, जो सेटलमेंट के बाद की क्लोजिंग है उसको अगर देखें तो वो आई है 50,800 के आसपास, जबकि बाजार ने जो क्लोज कर रखा है वो कर रखा है 50,719 के आसपास। यानी कि वही बात है कि अगर मार्केट के क्लोज होने के बाद में सेटलमेंट प्राइस अगर ज़्यादा दिख रहा है as compare to closing price, बाजार में reversal के हाई चांसेस बनते हैं। हो सकता है कल बाजार डाउन साइड में 50,400 के आसपास आए और मे भी उसको ब्रेक करता है तो 50,100 के जोन में जाने की कोशिश करे। जब तक अगर बाजार फ्लैट ओपन होता है 50,700 के आसपास, फ्लैट ओपन होने के बाद में वेट करना गाइस, जबरदस्ती जल्दी ट्रेड मत करना, फंस सकते हो, क्योंकि सेटलमेंट के बाद का क्लोज आपको इंडिकेट करता है कि बाजार में एक शार्प डाउनफॉल आ सकता है 100, 150, 200 पॉइंट का। तो वो शार्प जोन कहां तक बनता है, और बाजार ने एक क्लू भी छोड़ के गया है कि एटलीस्ट इसको 50,465 तक इस जोन में बाजार को आना है। ये क्लू किसको बोलते हैं गाइस, किस बेसिस पे हम ट्रेड प्लान करते हैं, मैं आपके लिए एक सीरीज लाने वाला हूं नेक्स्ट वीक, क्योंकि नेक्स्ट वीक मैं कैलाश यात्रा पे जा रहा हूं, तो हो सकता है कि 4 दिनों में आपको one of the best ever content YouTube पे प्लेइंग लिस्ट में, प्लेलिस्ट में देखने को मिले और शायद आपकी trading जर्नी को 360 चेंज करे। इसकी आ, मैं कोशिश कर रहा हूं पूरी, नेक्स्ट मंडे से लेके फ्राइडे तक आपके पास में आ जाएगी यूट्यूब के ऊपर। सो, हो सकता है बाजार पचास हज़ार चार सौ साठ सत्तर तक एक बार डिप लगाए और इस जोन से अगर reversal होता है तो यही एक जोन है जहां से बाजार फिर से अपसाइड के लिए जा सकता है। अगर 50,400 को ब्रेक करके ट्रेड करना शुरू कर दिया तो हो सकता है आपको 50,100 एक जो स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन है उसको टेस्ट करने के लिए बाजार आए, ये पॉसिबिलिटी बनती है। अगर आप देखेंगे ऑप्शन प्रोफाइल पे banknifty में रेजिस्टेंस कहां पे है, मेन 51,000। इसका मतलब क्या है कि banknifty हो सकता है कल 51,000 को रीच करने की ट्राई करेगा। अगर मार्केट गैप डाउन होती है तो आपके लिए 50,465 इन स्टॉप losses को हंट करके reversal आ सकता है। बड़ा गैप डाउन अगर होगा ओपन 50,100 के अराउंड बाई चांस आपको मिल जाता है बाजार, यहां से बड़ा 1000 पॉइंट का reversal भी बाजार दे सकता है, पॉसिबिलिटी है। कोई नेगेटिव नहीं है कि मैं बोलूं कि बाजार गिर जाएगा या फिर स्टॉक्स में फॉल आ जाएगा। जब तक बाजार अपर लेवल को होल्ड कर रहा है पॉसिबिलिटी है कि अपसाइड का मोमेंटम बने। बट जो मार्केट ने गैप डाउन होने का सिग्नल दे रखा है तो फिर बाजार हो सकता है जहां पे मेजर स्टॉप losses हैं उस एरिया तक आने की कोशिश करे और वहीं से ही हमारा ट्रेड बनने के चांसेस हाई रहते हैं। आप बीटीएसटी के हिसाब से मत देखा करो, बीटीएसटी करोगे तो फंसते रहोगे। आपके लिए क्या है कि सिस्टमेटिकली ट्रेड कैसे प्लान हो, हो सकता है वो सीखना और जानना जरूरी है। चार्ट कैसे बिहेव करता है, मार्केट में reversal कब आ सकते हैं, उस हिसाब से अगर आप एनालिसिस को देखें तो शायद आपके trading जर्नी में थोड़ा बहुत वैल्यू ऐड करे। सो गाइज आज के लिए इतना रखते हैं। Thank you so much for watching, bye bye, take care, love you all, खुश रहो, मजे करो जिंदगी के।